हेलो एवरीवान वेलकम बेट तो माई चैनल तो आप सभी का बहुत पुश्ट शुक्रिया अपने मेरे जो आवाद मेरे चाहरे हैं अब हम जा रहे हैं फिर से का और मैं मुस्ट वीडियो का आप बना रहे हूं कि मैं अब इस टाइम मेरा बहुत जाना हो रहा है और आप यू को इंजॉइ कीजिए क्योंकि जितना फोन में वरोबर नहीं दिख रहा ज्यादा तो मैंने देखा है वह बहुत सुंदर लग रहा था तो हम गाउं जा रहे हैं तीज है ना तो तीज पर गाउं जा रहे हैं तो देखते हैं आगे क्या-क्या होता है आप भी मेरे साथ बने रही है प्लीज और वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अभी सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप नए हो और इस चैनल को देख रहे हो तो हमने दो बस हमने दो बस चेंज करी एक तो फिर हमारे घर से आए तो फिर एक गाउं में आके फिर से बस चेंज की और अभी हम जा रहे हैं हमारे भाई की ससुराव कि वहाँ पे भावी ने तीज करी है तो भावी के लिए दीज लेके जा रहे हैं मैं और मेरा छोटा-बाई जा रहे हैं और मोस्ट राइम हम ही जाते हम दोनों ही जाते कोई भी काम आता है हम दोनों को भीज देते कि जाओ जाओ तुम लोगी जाओ तो हम दोनों जा रहे हैं अभी अभी बस आने वाला है उनका घर तब तक वेड़ करते हैं और यह देखे बाजरी सब कुछ और यह उनके गाउं के पास तलाब ऐसे ऐसे तलाब मैंने रस्ते में इतने देखे आपको क्या बता हुआ और यह जाओ आपको दिख रहा है इसमें सभी वेजटेबल्स लगी हुई है जो एक ही जने का है फॉर्म है वेजटेबल्स का और यह कमार वे यह आ गए हम लोग थोड़ा सा ही दूर है अभी घर यह मैं रोड़ पे हमको छोड़ देंगे फिर वहां से हम लोग बाइक पे जा पर आगए थी मेरे बहन के सजरार और मेरे भाई और बहन का दोनों का सजरा लेए था तो भाबी जो टीज पे लड़के आती है व्रत करती है उनको देते हैं सामान है सुहागन का सामान है और यह शाम का नजारा मैं यह आप पर आई आ गयी थी हम लोग तीन बज़े ही निक कुछ खाए तो नहीं चाई भाई पी और सब लोग बैठे थे शाम को और ये मेरी बेहन का सुसरा ले घर है उसका और ये उनका आगे वाला ये खेत है उनका फिर जब रात होगी तो हमने जुड़ी खाए थे तो पूर्जा करने बैठ गए सबी लोग फिर हमने तीज माता के वरत की कहानिया सुनी सबको धागा बांदा बिंदी लगाई सबको अक्षत्र दिये जो की सबूत होता है कि हम अनको शाक्षी अनको शाक्षी मान कर रहे हैं जिसमें देवर भाबी का कान पकड़ता है और इसको अपने पती का नाम पूछता है फिर भाबी बताते हैं फिर भाबी भी उसको उसकी बीवी का नाम पूछते हैं अगर होती है तो वो बताता है नहीं होती है तो वो इसे बोलता है कि चिडिया या चिडखली ऐसे बोलता है तो भी यहां पे कपड़े दे रहे हैं भाबी और हम सब यहां पे बहुत हस रहे हैं बहुत ही मजाग मस्ती चल रहा है यहां पे और फिर ये देखो ये कान पकड़ कैसे बोल रहे है पूछा-पूछी कर रहे है यहाँ पे बहुत मज़ा है मुझे बस हो गया रसम हो गई और अभी अभी बस और रसम के बाद हम सबने खाना खाया उसका उसकी क्लिप नहीं नहीं ली मैंने अच्छा नहीं लगता इसे तो फिर मैंने हमने सबने काना खाया बरत खोला चांड बहुत लेट आया ग्यारा बजे चांड आया तो हमने पूजा की फिर चांड देखा और बरत खोला अभी भाबीन सबको ये जो स्वागन की निशाने होती है शोला श्रिंगार वो दे रहे हैं और लड़डू है तो नेक्स्ट मॉर्निंग यह अपने जिमी जिमी सर है जिमी सर यह यही पर रहते हैं रहता है कुपता इनके घर पर ही कहीं नहीं जाता है जहां पर यह लोग खेत में जाते हैं तो उनके साथ जाता है और यह घर में भी घर में रहता है यह हॉल में बैठा रहता है बस तो यह मेरी बेन का खेट और यहां सुब़ सुब़ बारिश स्टार्ट हो गई थी हमको निकलना भी था वापिस घर पे तो हम जानी पा रहे थी कि बारिश चल रही थी फिर हम गए खेट में यह इनकी बाड़ी है परस्नल तो हम बाड़ी में से फलिया तोड़ने गए जो देसी बीन्स होते है वो फिर हमने बहुत सारे देसी बीन्स तोड़े मैं और भाबी गए थे तोड़ने के लिए तो उधर हमने बहुत सारे बीन्स तोड़े यहां पर बहुत कुछ-कुछ डाला हुआ है बीन से मक्का है और जो देशी कखड़ी आती है वो है यह बताने क्या है यह बोलो कर दो दो अच्छा लग वागा उदर यह वाली जवार है तो बहुत ही अच्छी जवाबी अब की बार फसल बहुत ही अच्छी कितने चार-पांच साल बाद इतना अच्छा बारिश हुआ था इधर कि आज पास की जितने भी नदिया है ना तालाब सब भर गए और नदी एक दो मेंसे पुचास किलो मेटर तक दूर गई है न दियर जो भी बेरे होते हैं आमारे तो सब में जो खूए होते जोए पानी आगया पानी भर गया वो पानी साल भर तक चलेगा उससे सबके बेरे पर पानी हो गया अभी और यह तो रही है भाबी हमको तोड़ के दे रहे हैं और यह हम बाइक पर अपने घर जा रहे हैं मेरे घर पर क्योंकि फिर दादा जी ने बोला कि मैं भी साथ चलूंगा पाली तो हम हमारे घर पर जा रहे हैं फिर हम अपने घर से